मध्य प्रदेश के सतना नगर निगम में अब टेक्नोलॉजी के दौर के साथ पानी की सप्लाई शुरू हो चुकी है और शहरवासियों के घरों में पहुँचने वाले पानी की अब मॉनिटरिंग की जा रही है। कंप्यूटरत तरीके से शहर की वाटर सप्लाई शुरू की जा रही है। इससे न सिर्फ़ पानी की शुद्धता, उसकी गुणवत्ता की जाँच होगी, बल्कि पानी बेकार नहीं होगा। कहीं पर पाइपलाइन अगर लीकेज हो गई तो उसके बारे में तुरंत पता चल जाएगा। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत शहर में वाटर स्काडा सिस्टम के द्वारा कंप्यूटरत तरीके से लोगों के घरों में पानी की सप्लाई की जा रही है।
सतना नगर निगम मध्य प्रदेश का पहला नगर निगम है जहाँ पर सतना शहर में जो वाटर सप्लाई हमारी पानी की सप्लाई की जाती है वो फुल्ली कंप्यूटराइज्ड हो गई है। स्काडा सिस्टम से हमारे यहाँ सतना में पानी की सप्लाई की जाती है। जो पंप चालू होते हैं वो कंप्यूटर से अपने आप चालू होंगे। जिस समय टंकी खाली होती है उसके बाद पंप अपने आप चालू होंगे। टंकी भरने के बाद ऑटोमेटिकली वो स्विच ऑफ हो जाता है। इससे हमारे पावर की भी सेविंग होती है और पानी जो बहता रहता है, अगर आदमी कहीं चूक गया बटन बंद करने में तो उसके कारण से जो पानी का वेस्टेज है वो भी रुकता है। तो सतना शहर मध्य प्रदेश में पहला शहर है जहाँ पर कंप्यूटराइज्ड हमारी वाटर सप्लाई चालू हो गई है। अभी इसमें तो हमारे आदमी घट गए हैं, क्योंकि जो हमारे आदमी लगे रहते थे वो बहुत बड़ी संख्या थी। जब कंप्यूटराइज्ड हो गया, वाल्व अपने आप खुलने लगे, बंद होने लगे, तो उसके कारण से कहीं ना कहीं हमारे आदमी घटे हैं और हमारा कंट्रोल बेहतर हुआ है।
सतना स्मार्ट सिटी अंतर्गत हमने वाटर स्काडा प्रोजेक्ट का इम्प्लीमेंटेशन किया है। वाटर स्काडा सिस्टम के तहत जो हमारी शहर की समुचित वाटर सप्लाई थी, उसको हमने ऑटोमेशन किया है। कई चीज़ें मैनुअली होती थी। ये जो एनीकट है, जहाँ से नदी से हमारा पानी आता है, वहाँ से लेके हमारा 40 एमएलडी का जो वाटर प्लांट है, वहाँ तक, और यहाँ से लेके हमारी जो ओ हैं, ओवरहेड टैंक्स हैं, जो शहर में अभी हमारे 20 ओवरहेड टैंक्स हैं, वहाँ तक नदी से लेकर ओवरहेड टैंक्स तक पानी की समूची जो वाटर सप्लाई व्यवस्था है उसकी मॉनिटरिंग हमारे सेंसर बेस्ड डिवाइस हमने लगाई हुई है, जिसमें इलेक्ट्रो फ्लोमीटर है, प्रेशर मीटर है और आपका पीएच एनालाइज़र है। ये सभी चीज़ों से हमारे ये सभी सिस्टम हमारे सर्वर से जुड़े हुए हैं। सर्वर से हमें पूरे अलर्ट्स मिलते हैं। जो पीने योग्य पानी व्यर्थ बह जाता है उसकी अभी तक कोई मॉनिटरिंग का कोई सिस्टम नहीं था। तो वाटर स्काडा के तहत हम लोग एन आर डब्ल्यू वाटर को वो एनालाइज कर पा रहे हैं कि कैसे हमारा कोई लीकेज होता है, तो हमारे जो भी सेंसर बेस्ड इक्विपमेंट लगे हैं उससे हमारे रीडिंग्स हमें मिल जाती हैं, जिससे हमें तुरंत पता चल जाता है कि शहर में कहाँ व्यर्थ हमारा जो पीने योग्य पानी है बह रहा है। तो ये और बहुत सी चीज़ें जो मैनुअली होती थी, अभी जो मैनुअली बल्ब को ऑन किया जाता था, अब हमारे एक्चुएटर की हेल्प से ऑटोमेटिक बल्ब को ऑन कर देते हैं।